हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का स्वागत है। जो 23 जुलाई 2022 को रीट का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया है, उसके CDP यानी जो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी है, उसके क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। और लास्ट में पूरी क्लास को देखने के बाद आप लास्ट में अपने आपके कितने क्वेश्चन 30 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं वो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा। और मुझे पूरी उम्मीद है जो बच्चे The Perfect Study से पढ़े हैं वो 30 में से आउट ऑफ 25 तो लेके आएंगे ही आएंगे। तो आइए एक एक क्वेश्चन को देखते देखते हैं हम लोग और पूरे डिटेल में आपको समझाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। ये पूरा सिलेबस है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो, वरना टेलीग्राम पे मैं इसको शेयर कर दूंगा पूरे क्वेश्चन सेट को, ठीक है। चलिए तो देखो, ये सबसे पहले हम लोग CDP के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं और ये मेरे भाई फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। जब भी आप कभी एग्जाम देने जाइएगा तो ये सत्य और असत्य पूरे क्वेश्चन को जरूर पढ़ने का प्रयास किया करिए। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? जब मैं आपको ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाला चैप्टर पढ़ाया था तो ये सारी चीजें वहां पे बताया था। फर्स्ट ऑप्शन क्या है कि यह समझना जरूरी नहीं है कि प्रत्येक बच्चा अद्वितीय है। अद्वितीय मतलब यूनिक है। अच्छा ये बताओ, क्या आप क्लास में पढ़ा रहे हो तो ये नहीं समझ ये नहीं समझना चाहोगे कि कौन सा लड़का यूनिक है, कौन सा लड़का यूनिक नहीं है, उसको किस तरीके से हम सिखाएं? तो पहला पॉइंट असत्य हो गई। तो चाहो तो इसका ऑप्शन तो टिक कर सकते हो, लेकिन पूरे जितने भी ऑप्शन है उनको पढ़ना जरूरी है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन क्या है, बच्चा एक एकीकृत पूर्ण रूप से विकसित होता है। ये तो भैया ऑप्शन बात सही कह रहा। उसके बाद विकास जो आपका डेवलपमेंट होता है का एक पहलू एक पहलू किसी समस्या के दूसरे को प्रभावित करने की संभावना होती है। देखो यदि मेरे भाई आप मानसिक रूप से ठीक नहीं हो तो आप पढ़ने में भी ठीक ठाक नहीं होंगे, आप मेरे भाई किसी से बातचीत करने में भी ठीक ठाक नहीं होंगे, तो आपकी एक समस्या दूसरे को मेरे भाई प्रभावित कर सकती है। तो ये भी ऑप्शन सही है। और उसके बाद विकास एक अनुक्रमिक है, अनुक्रमिक प्रक्रिया है, ये भी सही है। तो यानी पहला जो इसका ऑप्शन है वो असत्य है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा कि केवल ए, यानी यह समझना जरूरी नहीं कि प्रत्येक बच्चा अद्वितीय है, और पूछा क्या असत्य पूछा है, तो ये वाला असत्य ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन को बिल्कुल अच्छे से समझोगे। जो बच्चे रीट का पेपर दिए होंगे वो भी अगर देख रहे हो तो समझो मेरे भैया, अगर अगर डी वाले ऑप्शन को टिक करके आए हो तो आपका ये पूरा पूरा आपको नंबर मिलेगा, ठीक है। और जो बच्चे The Perfect Study के हैं तो अपना मुस्कुराते हुए सारे क्वेश्चन को टिक करिए, कभी आप भी रीट का एग्जाम दोगे तो पूरा पूरा नंबर करके आओगे CDP में, मुझे पूरा उम्मीद है। देखो यहाँ पे खाली स्थान है, उसके बाद कहता तब होता है या फिर होती है जब परिपक्वता और अनुभव के कारण मनुष्य में क्रमबद्ध और प्रगतिशील परिवर्तन होता है। किसके कारण मनुष्य में परिपक्वता और अनुभव अनुभव के कारण क्रमबद्ध और प्रगतिशील परिवर्तन होता है? तो भैया डेवलपमेंट के कारण, क्योंकि यह गुणात्मक वृद्धि होती है, इसमें गुणात्मक डेवलपमेंट होते हैं, जो वृद्धि है यह मात्रात्मक है। तो भैया इसमें तो वृद्धि में आप किसी का हाइट वाइट हम मेजर कर सकते हैं, लेकिन उसका मानसिक स्तर कितना डेवलप होता है ये नहीं जानेंगे। तो ये किससे जानेंगे? उसकी परिपक्वता के स्तर किसको जानेंगे? तो विकास के माध्यम से जानेंगे, डेवलपमेंट के माध्यम से जानेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये भी क्वेश्चन आप टिक करके आएंगे, और जो बच्चे नए देख रहे हो इसको तो पूरा अच्छे से सही करके आओगे, ठीक है। चलिए उसके बाद ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको समझने वाला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बचपन की विशेषता नहीं है?
फर्स्ट ऑप्शन है मेरे भाई कि प्री गैंग एज यानी कि एक प्राक टोली आयु, उसके बाद अनुकरणीय आयु, खिलौना आयु, सवाल करने की आयु। देखा जाए तो सभी मेरे भाई एक तरीके से बचपन की विशेषता है, लेकिन अगर इसमें टिक करना कौन सी नहीं है तो अनुकरणीय आयु। जो देखो वैसे तो बालक जो शुरू शुरू के होते हैं वो देख के ही सीखते हैं, जैसे हम उनको कहते हैं बाबू हाय करो तो भी हाय करना सीख जाते हैं, बाबू बाय करो बाय करना सीख जाते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो खिलौना आयु, ये तो भैया आप मान लो अब 20 साल के हो तो ये तो नहीं कहोगे ना मेले में जाके मम्मी मम्मी मुझे खिलौना दिलाओ, नहीं। तो जो खिलौना आयु ये मेरे भाई की बचपन की आयु, सवाल करने की आयु, ये बचपन में पंखा देखोगे छोटे छोटे बच्चे कहते हैं ये क्या है, कैसे कैसे चल रहा है, तो तरह तरह के सवाल करते हैं, टोली बना के घूमते बचपन में ही, तो तो अनुकरण करने की आयु इस इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये ऑप्शन सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं इसे भी आप लोग समझे होंगे, ठीक है। चलिए आइए देखो अपना आप, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, जो बीएड में आपको सारी चीजें पढ़ाया ना यहाँ पे सब मिल रहा है। उसके बाद देखो प्रकृति और पोषण विवाद निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो आपका नेचर और नर्चर है मेरे भाई वो डिबेट किसको रेफर करता है, तो बताओ किसको करता है ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, अनुवांशिकी और वातावरण। प्रकृति और जो पोषण होता है वो अनुवांशिकी और वातावरण को रेफर करते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए अगला क्वेश्चन, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इसमें जो बच्चे करके आएंगे उनको पूरा पूरा नंबर मिलेगा, जो गलतों करके आएंगे उनको भी पूरा पूरा नंबर मिलेगा, क्योंकि ये मेरे भाई जो आयोग है इसमें खुद ही डाउट है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि ये क्या कह रहा है, जो प्रतिभाशाली बालक है, जो टैलेंटेड चाइल्ड है, उनकी बुद्धि लब्धि कितनी होती है। तो हम तो भैया पढ़े 120 होती है, लेकिन 140 भी है, तो दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा, इसमें पूरा पूरा नंबर मिलेगा। जो बच्चे 120 करके आए उसका भी सही है, जो 140 करके आए उनका भी सही है, ठीक है। चलिए इसको स्टार करके लगा लीजिए भैया, जो इसको Answer key देख रहे हो वो बच्चे, ठीक है। चलिए उसके बाद 6 नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। स्कूलों को व्यक्तिगत भिन्नताओं का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जो स्कूल है भैया वो बच्चों की व्यक्तिगत भिन्नताओं का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन क्या दे रहा है, प्रत्येक छात्र को विशिष्ट महसूस करवाने हेतु। ये तो भैया बिल्कुल भी नहीं होगा, अगर विशिष्ट महसूस कराओगे ना तो भेदभाव उत्पन्न हो जाएगा और ये मेरे भाई समावेशी शिक्षा के विरुद्ध चला जाएगा, तो ये तो ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। उसके बाद छा, उसके बाद छात्रों के बीच अंतर को कम करने हेतु, ये तो ये तो मान लो ये कह सकते हैं। उसके बाद देखो अगला प्रश्न देख लो, अगला ऑप्शन देख लो, छात्रों एवं छात्राओं की क्षमता और प्रदर्शन को आ, को नहीं जानने के लिए, यहां तो नहीं शब्द आ गया, ये तो पहले में कट हो जाएगा। उसके बाद अगला ये ये सही हो सकता है, समझने के लिए छात्र सीखने में असमर्थ अथवा समर्थ क्यों हो रहे हैं, इसको जानने के लिए मेरे भाई जो स्कूल होते हैं वो प्रत्येक बच्चों को व्यक्तिगत भिन्नताओं पर ध्यान देना चाहिए, कहां कहां उनकी कमियां आ रही है, कैसे हम उसको दूर कर सकते हैं, तो ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको टिक करके आए हो जो बच्चे उनका पूरा पूरा नंबर मिलेगा, तो 6 का डी हो जाएगा सही, ठीक है। चलिए और जो बच्चे अभी फर्स्ट टाइम इस क्वेश्चन से रूबरू हो रहे हैं वो कहीं अपने पेपर पेन पे नोट करते रहना कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। चलो जब जब तक मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूं आप आंसर गेस कर लो। उसके बाद 16 वर्ष आयु का बच्चा, अरे बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इसको ऐसे समझाऊंगा कभी नहीं भूलोगे, और ये थोड़ा सा कैलकुलेशन पे है पर कभी नहीं भूलोगे, मुझे पूरी उम्मीद है। 16 वर्ष का बच्चा यानी उसकी करंट आयु कितनी है? कहोगे सर जी 16, सर जी आप बुद्धि लब्धि पढ़ाए हो हमें, उसके बाद वो बुद्धि परीक्षण में कितना अंक प्राप्त कर रहा है? 75 अंक। उसकी जो भैया मानसिक आयु कितनी होगी? कहोगे सर जी आप आईक्यू का फॉर्मूला हमें बताए हो, क्या होता है आईक्यू का फॉर्मूला? तो भैया mental age upon current age into hundred. अब क्या करंट एज कितनी है? कहोगे सर जी 16, मेंटल एज निकालना है तो कितना हो जाएगा, और आईक्यू इसका कितना दिया गया है, बुद्धि लब्धि कितना दी गई है, तो कहोगे सर जी 75 दी गई, तो ये हो जाएगा 75 गुणे सोलह, ये हो जाएगा पचहत्तर गुणे सोलह अपॉन हंड्रेड, ठीक है। अब इसको काट दो, ये चार चौक को सोलह हो जाएगा और इसको पच्चीस बार, और पच्चीस तिया पचहत्तर, चार तिया बारह, इसका ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा बारह। बताओ समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ओके सर जी आ गया। अब इसको अगर क्वेश्चन आता तो हम टिक जरूर कर लेंगे। चलो सेवन नंबर आ गया ना। अब आइए आठवें क्वेश्चन पे चलते हैं। वेरी वेरी रीट का क्वेश्चन है, जो बच्चे दे के आए होंगे भैया अगर CDP में तो अच्छा करके आएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनाया था। आ, तो प्रत्येक व्यक्ति का कार्य निश्चित योग्यताओं का प्रतिनिधित्व करता है। किसी विशेष कार्य को करने में व्यक्ति अपनी समस्त मानसिक योग्यताओं में कुछ प्रदर्शित, कुछ पद, आ, कुछ प्र, प्रतिदर्श के रूप में चुनाव करता है। यह सिद्धांत किसने दिया था? एक तरीके से मेरे भाई ये प्रिंसिपल किसने दिया था? तो इसको देखो, जो बच्चे इसको थोड़ा सा पढ़ के गए होंगे उनको पता होगा, ये थॉमसन जी ने दिए थे। थॉर्नडाइक तो दिए नहीं थे, तो ये थॉमसन जी दिए थे। तो ऑप्शन नंबर एट का मेरे भाई डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये तो थ्योरी वाला है, इसको थोड़ा सा समझने के है, इसको समझाने का कोई बात नहीं है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सी व्यक्तिगत मापन की प्रक्षेपी विधि है? देखो ध्यान से समझना, व्यक्तिगत मापन की मेरे भाई इसमें कह रहा है व्यक्तिगत मापन की प्रक्षेपी विधि कौन सी है? तो ये कथानक और मेरे भाई की संप्रत्यक्षण प्रतिक्षण इसका सही उत्तर हो जाएगा। एक तरीके से इसे जानते रहना, ये भी समझने वाला क्वेश्चन है, इसको स्टार लगा लीजिएगा, ठीक है। चलिए आइए थोड़ा इसका भी डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, इसका भी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए थोड़ा अगले वाले पे चल जाओ। क्या कह रहा है, सृजनात्मकता मुख्यतः किससे संबंधित? अरे बड़ा प्यारा क्वेश्चन है कि सृजनात्मकता आपकी क्रिएटिविटी किससे संबंधित है? अति सक्रियता से नहीं यार, कम बोधगम्यता से नहीं, अभिसारी से नहीं, अपसारी से। किसी भी समस्या के बारे में तरह तरह से सोचते हो तभी किसी चीज का कंस्ट्रक्ट कर सकते हो। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी है, रीट में आया हुआ प्रश्न है जो तेईस जुलाई को एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था, और ये मैं ए सीरीज को डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। चलिए शिफ्ट फर्स्ट लेवल वन के क्वेश्चन को जो एक से पांच तक का होता है। उसके बाद अगला प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति समायोजन को बढ़ावा देती है? कौन सी स्थिति समायोजन को बढ़ावा देती है मेरे भाई? किसी तरीके से हम कोई चीज को कंडीशनिंग प्रमोट एडजस्टमेंट किससे कर सकते हैं? तीव्र चिंता, ये तो समायोजन में बिल्कुल भी नहीं करेगी। अपराध बोध के बारे में जुनूनी सोच, ये भी नहीं। उसके बाद बीमारी का डर नहीं। उसके बाद विक्षिप्त और चिंता से मुक्ति, ये मेरे भाई ये क्या करती है? समायोजन को बढ़ावा देती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी अच्छे से तैयार कर, इसको भी एक बार जानते रहिएगा, यहाँ पे तैयार नहीं कर रहे हो, हम लोग Answer key को देख रहे हैं। प्रतिभाशाली बालक के लक्षण क्या क्या हो सकते हैं?
जो मेरे भाई प्रतिभाशाली बालक है, एक तरीके से उनके क्या क्या लक्षण हो सकते हैं गिफ्टेड बालक के, तो ये बताओ व्यक्तिगत नव्यता इसको इसमें क्या होता है। उसके बाद जिज्ञासा, वार्तालाप, वार्तालाप प्रियता, उसके बाद अतिसक्रियता। तो जो मेरे भाई इसका सही उत्तर जाएगा वो जाएगा बी के साथ, वन और सेकंड, यानी कि मेरे भाई अभिव्यक्ति में नव्यता, उसके साथ साथ जिज्ञासा अगर उनके अंतर्गत है तो हम कहेंगे वो प्रतिभाशाली बालक है, वो गिफ्टेड बालक है। तो ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको भी अपने आ, आ, की टिक कर लीजिएगा। उसके बाद थर्टी नंबर का क्वेश्चन देखो, बड़ा प्यारा बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। बुद्धि लब्धि के लिए निम्नलिखित में से फॉर्मूला क्या, ऊपर अभी हम लोग क्वेश्चन डिस्कस किए हैं कि मेंटल आयु अपॉन करेंट आयु इन हंड्रेड, इसको डिस्कस किया हूं ना, वही इसमें पूछ रहा भैया कि देखो मानसिक आयु, उसके बाद वर्तमान आयु इंटू हंड्रेड, और ये दिया किसने था, तो आपके प्यारे टर्मन साहब। किसने? टर्मन साहब। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका भी, ठीक है। चलिए, और जितने प्रश्न देख रहे हो, जो बच्चे The Perfect Study से पढ़े भैया, ये सारे क्वेश्चन टिक करके आए होते अगर आप फॉर्म भरे होते तो। और जो बच्चे फॉर्म भरे हैं अगर वो नहीं भी पढ़े The Perfect Study से, तो भैया अपने आंसर को मिला लो, कौन कौन सा आपका आंसर सही हो जाएगा। और आपका मेरे भाई की फोर्टी नंबर का जो है उसका तो देखो, ये एक बार मैं पढ़ के इसको समझाने का प्रयास करता हूं। रवि की बुद्धि परीक्षण इंगित करती है कि वह औसत से लेकर औसत से अधिक बुद्धि बुद्धिमत्ता की श्रेणी में आता है, औसत से लेकर अधिक अधिक बुद्धिमत्ता की श्रेणी में आता है। हालांकि पढ़ने, वर्तनी, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में उसे उसे ग्रेड बहुत कम मिले हैं, उसके गणित के ग्रेड काफी अधिक हैं। रवि लेखन कौशल अच्छा है, तो रवि की अधिक संभावना किसमें है, तो रवि की मेरे भाई डिसलेक्सिया में, रवि को पढ़ने संबंधी विकृति है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। अब जब ऐसे क्वेश्चन अगर सीटेट में देखोगे ना तो मेरे भाई पूरे क्वेश्चन को पढ़ने का प्रयास करिएगा, उसके बाद ही आंसर को टिक करिएगा। तो डिसलेक्सिया होती पढ़न संबंधी विकारी, उसके डिस्कैलकुलिया क्या होती है, एक, एक तरीके से कह सकते हैं गणित या फिर गणना संबंधी एक तरीके से विकृत होती है, बीमारी नहीं होती, ये डिजीज नहीं होता, ठीक है, ये विकार होता है, डिसऑर्डर होता है, इसको जानती रहिएगा, इसको दूर कर सकते हैं हम अच्छे लर्निंग प्रोसेस के माध्यम से, ठीक है। चलिए फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन देखो, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की एक प्रक्रिया किसने बोला था? फिफ्टीन नंबर के बारे में किसने बोला था? तो आपके प्यारे स्किनर चूहा, वो वाले कबूतर वाले मैन स्किनर साहब ने बोला था कि जो भैया सीखना होता है व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया होता है, किस शिक्षाविद ने कहा था? तो आपके प्यारे स्किनर साहब कहे थे, ठीक है। चलिए उसके बाद सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी कह रहा कक्षा दो का छात्र सृष्टि को अध्यापिका ने मूल गणित विषय में सवाल करवाए, अगले दो दिन उसने बाजार में सामान खरीदने हेतु उपरांत दुकान द्वारा की गई योग गलती को चिन्हित कर करवाया, या अधिगम का कौन सा प्रकार है? तो मेरे भाई वो गलतियों को सुधार रहे हैं तो सकारात्मक स्थानांतरण हो जाएगा, पॉजिटिव ट्रांसफर होगा, इसका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी जो बच्चे टिक करके आएंगे बी उनका तो सही है, बाकी जो बच्चे नए हैं आप भी देख लो कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, मुस्कुरा जरूर रहे होंगे कि ऐसे क्वेश्चन तो सर हम टिक करके आएंगे अपने एग्जाम में। लास्ट में कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं जो जो सच में The Perfect Study से पढ़ते हैं, ठीक है। चलो, एक व्यक्ति एक समय में ए, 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 एक व्यक्ति एक समय पर दो विपरीत इच्छाओं का होना क्या कहलाता है? यानी कि मेरे भाई कोई एक व्यक्ति है, एक समय पर दो विपरीत इच्छाओं, यानी वो कोई किसी कार्य के बारे में सोच रहा है मैं करूंगा, उस कार्य के बारे में सोच रहा है मैं नहीं भी करूंगा, तो वो क्या कहलाता है? तो वो मेरे भाई द्वंद्व कहलाता है। यानी अपने आप में ही एक तरीके से उसके अंदर द्वंद्व छिड़ा पड़ा है। द्वंद्व कहां तक टाला जाए और फेंक जहां तक भाला जाए, तू है राणा का वंशज, तो ये है ना आपके नीरज चोपड़ा पे। तो खुद में मेरे भाई उसके अंदर द्वंद्व, एक तरीके से द्वंद्व छिड़ा पड़ा है, तो ये विपरीत हो जाएगा। तो इसको मेरे भाई हम ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, सत्रह का ए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लो, अगला क्या होगा, 80 नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत कहा जाता है? सिंपल सा प्यारा सा क्वेश्चन है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन स्किनर द्वारा जो दिया गया था क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, इसे भी मेरे भाई पुनर्बलन रीइंफोर्समेंट कहा जाता है। इसको अच्छे से तैयार कर ले, अच्छे से समझते रहिएगा। जो बच्चे ए नंबर टिक करके आए उनका तो भैया हंड्रेड परसेंट ये सही है, ठीक है। चलिए उसके बाद नाइनटीन क्वेश्चन को देख लो, निम्नलिखित में से उस उदाहरण का चयन की जो आंतरिक अभिप्रेरणा को भैया एक तरीके से दर्शाता है, एक तरीके से मेरे भाई उसको आपको एक तरीके से आंतरिक मोटिवेशन को दर्शाता है, उस ऑप्शन को इसमें टिक करना है। तो इसको पढ़ने वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा पढ़िए। देखो ऐसे प्रश्न में चारों ऑप्शन सही रहते हैं, लेकिन वही ऑप्शन लास्ट में फाइनल होता है जो सबसे ज्यादा सटीक होता है। अच्छा, वंदना परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए कठोर परिश्रम कर रही है। वंदना को यह पता है कि अच्छा अच्छा अंक हमें लाना है तो हमें कठोर परिश्रम करना है, जिससे वह अपने माता पिता से उपहार प्राप्त प्राप्त कर सके। मम्मी पापा कैसे कहते थे कि हाई स्कूल में अच्छे नंबर ले आओ, हम तो दुचक्का दिलाएंगे, मोटर गाड़ी दिलाएंगे। तो वंदना ये सोच के अच्छे मेहनत कर रही है, लेकिन उसके बाद अगला क्या है, उर्मिला फटाफट गृह कार्य समाप्त करके, जो भी उर्मिला का घर का कार्य, खाना पीना बनाना, रोटी वोटी, उसको जल्दी जल्दी समाप्त करके वो टीवी देख सकेगी। ये आंतरिक मोटिवेशन का तो है नहीं, ये पढ़ने से कोई है नहीं, तो पहले में कट हो जाएगा। उसके बाद इला बहुत सारी पुस्तकें पढ़ रही क्योंकि वह जिले में प्रथम स्थान प्राप्त करना चाहती है ताकि विद्या उसके मेरे भाई विद्यालय का नाम रोशन हो जाए। उसके बाद अगला ऑप्शन है मेघा अपने परि, अपने परियोजना कार्य के लिए विभिन्न स्रोत की तलाश कर रही है क्योंकि वह नई जानकारी प्राप्त करने में रुचि रखती है। ऑप्शन नंबर ये भैया डी सही हो जाएगा। आंतरिक मोटिवेशन, अगर किसी भी चीज को करने के लिए आपको आंतरिक से मोटिवेशन है तो उसके बारे में, उसके स्रोतों के बारे में आप खुद से मेरे भाई उसके बारे में खोजोगे, जानकारी प्राप्त करना चाहोगे, तो भैया मेघा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मेघा लड़की का नाम है, इसको ये मेघा मत समझिएगा, ठीक है। चलो तो ऑप्शन नंबर जो उन्नीस है इसका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, तो इसको अच्छे समझते रहिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसने अधिगम सिद्धांत प्रतिपादित नहीं किया है? मैं थॉर्नडाइक को भी पढ़ाया हूं, कोहलर को भी पढ़ाया हूं, स्किनर को भी, बीएस ब्लूम ने ये भैया अधिगम के सिद्धांत को प्रतिपादित नहीं किए थे। उसको मेरे भाई जो शैक्षिक सिद्धांत होते हैं उसको वर्गीकरण इन्होंने किया था तीन डोमेन में बता के, ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा, इसको भी अच्छे से समझते रहिएगा, प्यारा क्वेश्चन है, समझने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अधिगम सिद्धांत थॉर्नडाइक ने भी दिया था, कोहलर जी ने और स्किनर जी ने, ठीक है। चलिए ट्वेंटी ट्वेंटी वन क्वेश्चन देख लीजिए, बार बार बच्चों बच्चों को सजा सजा से बचने, इनाम पाने के लिए सीखने की गतिविधि को संलग्न होने का क्या कह सकते हैं, यानी क्या कहना मेरे भाई एक तरीके से दर्शाता है। तो इसका सही उत्तर जो 21 का जाएगा वो जाएगा आपके डी के साथ, बच्चों की प्रकृति रुचि सीखने में शामिल होने की जिज्ञासा को कम करता है। यानी कि मेरे भाई सजा से बचने, इनाम पाने के लिए सीखने की गतिविधि में संलग्न होने को क्या कहेंगे, हम कह सकते हैं बच्चों की प्रकृति रुचि और सीखने में शामिल होने की जिज्ञासा को कम करता है। ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी समझते रहिएगा, ठीक है। चलिए ये तो प्यारा सा क्वेश्चन है, आ, ये पूछ रहा है मेरे भाई जो आरटीई टू की 2009 है उसमें ये क्या पूछा है, तो ध्यान समझना कि उनके अनुसार जो एक शिक्षक होता है प्रति सप्ताह काम कितने घंटे उसे निर्धारित किया जाता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेरे भाई आपका इसका क्वेश्चन हो जाएगा। तो ये 45 यानी कि मेरे भाई 45 घंटे आरटीई के आरटी और मेरे भाई 2009 के अनुसार ये बता रहा है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी प्यारा सा क्वेश्चन है, ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तम परीक्षण की विशेषता से भिन्न है? उत्तम परीक्षा की विशेषता से कौन सा भिन्न है मेरे भाई? विश्वसनीयता ये तो होना ही चाहिए, वस्तुनिष्ठा ये भी होना चाहिए उत्तम परीक्षा में, वैधता, तीनों पे अलग अलग क्लास पढ़ाया हूं मैं आपको। विश्वसनीयता क्या होती है, वस्तुनिष्ठा क्या होती है और वैधता क्या होती है। अब क्षमता जो होता है ये भिन्न है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। चलिए 24 क्वेश्चन को भी देख लीजिए, शिक्षार्थी केंद्रित पाठ्यक्रम में निम्नलिखित में से कौन सबसे महत्वपूर्ण है? जो भैया शिक्षार्थी एक तरीके से जो जो लर्नर सेंटर यानी चाइल्ड सेंटर्ड कैरिकुलम है उसमें सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अध्यापक, बच्चा, विषय वस्तु, वातावरण। तो 24 भैया जब यहाँ पे नौवे कह दिया कि विद्यार्थी केंद्रित, तो ऑप्शन नंबर ये तो सही होगा ना बालक, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। इसको अच्छे से टिक करके जो आए हैं उनको पूरा पूरा नंबर मिलिए गए मिलिए जाएगा, ठीक है। चलिए ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन नंबर देख लो, ये क्या करा है, एक चिंतनशील शिक्षक कक्षा कक्ष में ऐसी उस, ऐसी परिस्थिति उत्पन्न करता है कि छात्र व्याख्यान सुन सके, कक्षा कक्ष में शिक्षक के व्याख्यान को नोट्स ले सके, कक्षा कक्ष में अनुशासन बना सके। अब देखो अगला प्रश्न आ गया भैया, अगला ऑप्शन, छात्रों शिक्षकों में पारस्परिक अंतःक्रिया को प्रोत्साहन मिल सके। एक अध्यापक को हमेशा यही प्रयास करना चाहिए कि जो इसके स्टूडेंट है भैया वो अंतःक्रिया कर सके, एक तरीके से खुद से कोई चीजें सीख सके। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। तो ये इसको टिक कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो रीट का पेपर दे के आए, अगर डी ऑप्शन टिक करके आए तो उनका भी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, क्रियात्मक अनुसंधान का अर्थ क्या है? जो आपका क्रियात्मक अनुसंधान है उसका अर्थ क्या है? एक अनुदैर्ध्य अनुशासन, एक अनुप्रयुक्त अनुसाधन। इसमें मेरे भाई आपको 26 में ये, ये समझ के चलिए आपको पूरा पूरा नंबर मिलेगा, क्योंकि उसका ऑप्शन नंबर ए भी सही है, ऑप्शन नंबर बी भी सही है, तो इसका ये भी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए एनसीएफ 2005 के अनुसार एक शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए सुविधादातक। मैं आप हर अपने क्लास में बताता हूं, जो एक अध्यापक होता है उसका मुख्य कार्य क्या होना चाहिए? बच्चों को पढ़ाना, पढ़ाने के साथ साथ उसको सिर्फ इतना पढ़ा दो कि वो खुद स्वयं से पढ़ सके, यह अध्यापक का मुख्य कार्य होना चाहिए। तो सुविधादाता जो होता है एक तरीके से उसको फैसिलिटी जो देते हैं, सुविधादाता इसका मुख्य अर्थ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर 27 का जो क्वेश्चन है उसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो बच्चे इसको टिक करके आए पूरा।
चलिए अब अगले प्रश्न को देख लो, 28 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है। तो इसमें स्टार लगा लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न मुझे जब मैं पहले देखा तो भैया इसमें डाउट तो लगा कि फर्स्ट क्या कर रहा है कि बच्चों को मंद, जो बच्चों को मंद शिक्षार्थी और प्रतिभा प्रतिभाशाली बच्चों में अंकित करने के लिए, ये तो ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि भैया क्या कह रहा है कि इसमें हम वर्गीकरण नहीं करते मूल्यांकन के माध्यम से, उसमें बच्चों की आवश्यकताओं को पॉजिटिव वे में उनकी आवश्यकताओं की पहचान करते हैं, यानी कि उसमें भेदभाव उत्पन्न नहीं करते कौन सा बालक मंद है कौन सा प्रतिभाशाली है। तो ये ऑप्शन तो पहले ही कट हो जाएगा। अब देखो बी और सी और डी दोनों इसमें तीनों सही हो सकते हैं। कैसे? उन बच्चों की पहचान करने के लिए जिन्हें उपचार की आवश्यकता है। तो मूल्यांकन का आप उद्देश्य एक तरीके से मेरे भाई निर्माण क्यों करते हो? इसलिए करते हो क्योंकि जो बच्चों की कहाँ कमियां हैं, कहाँ उनकी स्ट्रॉन्ग जोन है, कहाँ वीक जोन है, उनकी पहचान कर लोगे तो उसी हिसाब से उन्हें शिक्षा दोगे। तो ऑप्शन नंबर बी भी इसका सही हो सकता है। सीखने की कठिनाइयों और समस्या के क्षेत्र का निदान करने के लिए भी आप मूल्यांकन का प्रयोग करते हो, तो ये भी ऑप्शन सही हो सकते हैं। और डी वाला उस सीमा की प्रतिपुष्टि प्रदान करना जहां तक हम उत्पादनशील जीवन के लिए शिक्षा प्रदान करने में सफल रहे हैं, उसका एक तरीके से फीडबैक देने के लिए भी मूल्यांकन का उपयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी और सी सही भी सही हो सकता है। जो बच्चे इसमें मेरे भाई टिक किए उनको पूरा पूरा नंबर मिलने की संभावना, वैसे आयोग डी वाले क्वेश्चन को सही मानेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद आप 29 नंबर के प्रश्न को देख लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित निम्नलिखित जो निम्नलिखित में से विकास के सिद्धांत को सही वर्णन में मिलान कीजिए। देखो सबसे बड़ा प्यारा चीज है आ, समीप से दूरस्थ का सिद्धांत। देखो ऐसे मान लो, ये मान लो आप जब सीटेट का सिलेबस पढ़ाया जाएगा तो बताया जाएगा ये आप हो समीप से यानी आपके केंद्र से मेरे भाई दूर की तरफ, तो ये पहला का तो डी हो जाएगा। आप ढूंढिए पहला का डी कौन सा, तो पहले में भी और ये यानी कि ऑप्शन नंबर ए भी सही हो सकता है, डी भी। अब दूसरा सिर से पदामुखी का सिद्धांत, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, सिर से पदामुखी यानी सिर से पैर की तरफ, तो मेरे भाई सेकंड का ए हो जाएगा। तो बताओ सेकंड का ए वाला है कि ये, ये तो इसमें बी है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इस तरीके से टिक करने का प्रयास किया करिए तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा कि समीप से दूरस्थ यानी मेरे भाई केंद्र से सेंटर से बाहर की तरफ, तो ये वाला हो जाएगा शरीर के केंद्र से बाहर की तरफ, और पदामुखी यानी कि सिर से पैर की तरफ, तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही हो जाएगा ए वाला, ठीक है, ट्वेंटी का। इसको भी जानते रहेगा भाई, तो बड़ा प्यारा प्रश्न है, इसको तो सभी बच्चे करके आओगे, जो बच्चे नहीं किए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए कि इसका उत्तर क्या हो जाएगा। विकास, विकास मेरे भाई सामान्य से विशिष्ट की तरफ कि जटिल से कठिन की तरफ कि विशिष्ट से सामान्य की तरफ या फिर सामान्य से आसान की तरफ चलने वाली प्रक्रिया की तरफ चलता है, ये इसका कहने का मतलब है। तो मैं हमेशा बताता हूं कि मेरे भाई सामान्य से विशिष्ट की तरफ चलता है। सबसे पहले आप क्या करते हो कि मेरे भाई कोई चीज को पहले जानने का प्रयास करते हो, फिर उसके बारे में आप एक तरीके से उसके बारे में बोध करते हो, फिर एक तरीके से अनुप्रयोग करते हो, फिर जाके बाद में इवेल्युएशन करते हो। जो आपका विकास डेवलपमेंट होता है वो सामान्य से लेकर विशिष्ट की ओर बढ़ता है। एक तरीके से पहले छोटी छोटी चीजों को, सामान्य चीजों को जानोगे, फिर बाद में आप कॉम्प्लेक्स बात में एक, एक तरीके से स्पेसिफिक चीजों को जानते हो, तो सामान्य से विशिष्ट की तरफ जो आपका डेवलपमेंट चलता है, तो ऑप्शन नंबर डी का ए सही हो जाएगा। जितने क्वेश्चन को मैं बताया बताने का प्रयास किया, उम्मीद करते हैं आप समझे होंगे। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं, ठीक है। चलिए The perfect study पे इसका पूरा मेरे भाई पीडीएफ आपको मिल जाएगा telegram channel पे। और The Perfect Study पे यदि आप अभी नए हो तो The Perfect Study को आप सब्सक्राइब करके जुड़ भी सकते हो। यहाँ पे सीटेट की बिल्कुल बेसिक से सीटेट सीटेट की क्लास चलाई जाएगी। जैसे मैं अभी CDP डिस्कस किया हूँ, इसी तरीके से पूरे एनर्जेटिक रूप में पूरे CDP के सिलेबस को मैं कवर कराऊंगा। बीएड की क्लास भी यहाँ पे चलती है, तरह तरह के शिक्षण से रिलेटेड जितने भी सामग्रियां वो The Perfect Study channel पे आपको मिलती रहती हैं। और मेरे भाई चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हो, अगर चीजें अच्छी लग रही हैं तो। हमसे पर्सनली भी आप जुड़ना चाहते हैं, कुछ चीज डाउट, कोई भी आपके डाउट वगैरह है या डिस्कस करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिए। अभी जो भैया मैथ की क्लास है, जो मैथ के क्वेश्चंस है, उनको पंकज सर बिल्कुल इसी तरीके से डिस्कस करेंगे और उम्मीद करते हैं आप वो भी बिल्कुल आपके सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। और ठीक है, बाकी उम्मीद करते हैं सारी पॉइंट को समझोगे। चलिए अपना ख्याल रखिए, जहां भी रहिए सेफ और सुरक्षित रहिए। उम्मीद करते हैं सारे क्वेश्चन को आप लोग समझोगे, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिए।